मैं Admiral लक्ष्मी नारायण Ramdas पूर्वी नौसेना अध्यक्ष हूँ। मैं 45 साल वर्दी में रहा और सितंबर तिरानवे में सेवानिवृत्त हुआ। मैं हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और किसान आंदोलन के नेताओं से कुछ कहना चाहता हूँ। सबसे पहले मैं श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ उन सारे किसानों को जो आंदोलन में अपना जान खो चुके हैं। मैं भाईमला गांव महाराष्ट्र में रहता हूँ। ये ज़मीन मुझे इकहत्तर के युद्ध में वीर चक्र के लिए मिला। मैं भी समय से सैंतालीस सालों में किसान का काम भी बहुत सीखा है, किया और आज भी कर रहा हूँ। हालांकि हम सब फौजियाँ <clears throat> होके भी पता है कि जवान और किसान में बहुत करीब का रिश्ता है। मैंने गांव में रहना का बाद ही पूरी तरह से समझा कि हमारे किसान बहन और भाई को कितना कष्ट सहना और मेहनत करना पड़ता है। आज पूरी जिम्मेवारी के साथ मैं अपना आवाज़ हमारे किसानों के लिए उठा रहा हूं और उनके साथ खड़े हूं। आदमियां प्रधान आदरणीय प्रधानमंत्री जी से मैं अर्ज करता हूं कि हमारी संविधान और भारतीय गणतंत्र की रक्षा के लिए आप किसानों की आवाज़ थोड़ी बहुत सुनिएगा। और ये हैं, एक, ये तीनों कानून वापस लिया जाए। दो, नए कानून किसानों से बातचीत के बाद आने वाले बजट सेशन में पेश करें। ये नए कानून पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी में बारीकी से चर्चा हो, तभी स्थिति शांति से सुधरेगी। अंत में प्रधानमंत्री जी से एक और गुजारिश है कि किसान अपने कुछ ट्रैक्टर और साथियों के साथ 26 जनवरी को ऑफिशियल परेड के बाद वो अपने गणतंत्र दिवस को मना सकें। विजय चौक से लेके India गेट और नेशनल वॉर मेमोरियल वो जा पाएँ और अपने बाप दादाओं और बेटा लोगों को श्रद्धांजलि अर्पित करें।
किसानों ने वैसे ही वादा किया है कि रिपब्लिक डे परेड में कोई रुकावट नहीं आने देंगे और किसी तरह का हंगामा नहीं करेंगे। किसान नेताओं से मेरी विनती है कि यदि सरकार कानून के कानून को रद्द कर दे तो आप मोर्चा <clears throat> छोड़ें और घर वापस जाएँ। आप सबने शांति कायम रखी है, आगे भी कायम रखेंगे, ये भी मेरी उम्मीद है। जो किसान 26 जनवरी के लिए रुक रहे हैं, वो निश्चित रास्तों से दिल्ली में शांति के साथ अपने रिपब्लिक डे मनाएँ। आपने पूरी देश को जागरूक किया है। जय किसान, जय जवान, जय हिंद।